हाँ जी चलिए, तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है, नेक्स्ट टॉपिक हम जो पढ़ने जा रहे हैं इसमें वो है जी बार्क। और बार्क को अगर मैं शुद्ध हिंदी में लिखूं तो लिखा जाता है बच्चों छाल। ये सबने सुन रखा होगा और सब जानते भी हैं इसके बारे में कि कोई भी प्लांट होता है उसके स्टेम के बाहर की तरफ देखते हो तो आपको एक मोटा कवर दिखाई देता है। वो जो मोटा कवर होता है ना उसी को क्या कहते हैं अपन, बार्क कहते हैं या छाल कहते हैं, ठीक है। तो सर ये बार्क या छाल होता क्या है, पहली चीज तो ये। तो हमारी एनसीईआरटी क्या कहती है कि बार्क या जो छाल होती है ये एक नॉन टेक्निकल टर्म है बेटा। कैसी टर्म बताइए? नॉन टेक्निकल टर्म, यानी कोई टेक्निकल टर्म नहीं है ये कि हम ये कहें कि ये कोई बहुत साइंटिफिक टर्म है जो हमने बनाई है, नहीं, ये एक नॉन टेक्निकल टर्म है जिसका मीनिंग क्या होता है, बार्क का मतलब क्या होता है एक्चुअल में, नॉन टेक्निकल है, कोई टेक्निकल वर्ड तो है नहीं। तो बार्क का एक्चुअल मतलब क्या है, बार्क का एक्चुअल मतलब क्या होता है कि जो कैम्बियम रिंग होती है ना उसके बाहर जो भी है सबको मिला के बार्क कहते हैं। सर ये तो समझ में नहीं आया, समझ में नहीं आया होगा, देखो बना के बताता हूं अभी आपको तो आप समझ में आ जाएगा जब बना के बताएंगे तब। देखिए जैसे हमारे पास ये यहां पर जाइलम फ्लोएम की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, और जाइलम फ्लोएम की हम जब बात करें बेटा जी तो आपको पता है यहां पर ये जो होगा इसको क्या कहेंगे अपन, ये तो हो जाएगा वेस्कुलर कैम्बियम, यही होता है ना, वेस्कुलर कैम्बियम टिश्यू हो गया जी ये, ठीक है सर, ये वेस्कुलर कैम्बियम है। इस वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर की तरफ क्या मिलने वाला बच्चों, तो इस वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर की तरफ अगर आप देखोगे तो ये हो जाएगा secondary phloem, that one is called secondary phloem. और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्राइमरी फ्लोएम। हाँ सर ये प्राइमरी फ्लोएम हो गया। और इसके अंदर की तरफ देखोगे तो अंदर की तरफ यहां पर क्या मिलता है बेटा, सेकेंडरी जाइलम। तो ये सेकेंडरी जाइलम को रिप्रेजेंट करें और सेकेंडरी जाइलम के अंदर ये प्राइमरी जाइलम बन जाता है, ठीक है जी। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इंपॉर्टेंट ये कहता है हमारा एनसीईआरटी कि bark is a non technical term, कोई टेक्निकल टर्म तो नहीं है। तो मतलब क्या हुआ फिर, इसका क्या मतलब जाने भाई कि बार्क का एक्चुअल मीनिंग क्या है। तो एनसीईआरटी कहती है कि इस वेस्कुलर जो कैम्बियम है ना, इस वेस्कुलर कैम्बियम से बाहर के जितने भी वेस्कुलर कैम्बियम से बाहर, वेस्कुलर कैम्बियम नहीं खुद नहीं, वेस्कुलर कैम्बियम से बाहर के जितने भी टिश्यू होंगे सबको मिला के हम क्या बोलते हैं, बार्क। देखिए क्या क्या आएंगे बाहर, तो बाहर की तरफ आया जाएगा एक तो प्राइमरी और सेकेंडरी फ्लोएम, और इसके बाहर की तरफ अगर बात करें तो यहां पर क्या प्रेजेंट होगा, तो भाई secondary growth हो चुकी है, और secondary growth हो चुकी है इसका मतलब ये वाला जो पार्ट होगा ये हो जाएगा इसमें पेरिडर्म। पेरिडर्म कौन सा होता है, पेरिडर्म का मतलब होता है जिसमें कोर्क कैम्बियम भी आ गया, सेकेंडरी कॉर्टेक्स भी आ गया और कोर्क भी आ गया।
तीनों। आप कहोगे सर हाइपोडर्मिस, हाइपोडर्मिस टूट चुकी है, कॉर्टेक्स तो कॉर्टेक्स तो पेरिडर्म में बदल चुका है, एपिडर्मिस, एपिडर्मिस भी टूट चुकी है। तो ये जो यहां पर टिश्यू बने इनको मिला के क्या बोलेंगे, इनको यहां से यहां तक मिला के क्या कहा जाएगा, बार्क कहा जाता है। तो बार्क का मतलब समझ में आया आपको? वेस्कुलर कैम्बियम से बाहर के जितने भी टिश्यू होंगे सबको क्या बोला जाएगा, all tissue, all tissue present, all tissue present outer side, all tissue present outer side of vascular, vascular cambium. जो वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर की तरफ जो टिश्यू उनको सबको मिला के क्या कहते हैं अपन, बार्क कहा जाता है। और बार्क में आप देखोगे तो बेटा जी एक तो पेरिडर्म है, एक प्राइमरी फ्लोएम और एक सेकेंडरी फ्लोएम। तो अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए मैं किसी प्लांट की बार्क को हटा लूं, तो ये बताओ बार्क को हटाऊंगा तो फ्लोएम हटेगा कि नहीं हटेगा भाई? क्योंकि फ्लोएम तो बार्क में आता है। तो बार्क में अगर फ्लोएम आता है तो अगर बार्क को, छाल को हटा लोगे तो फ्लोएम हट जाएगा, हाँ या ना? और फ्लोएम हट जाएगा इसका मतलब फूड का ट्रांसपोर्ट रुक जाएगा। इसका मतलब हम यहां लिखें if bark is removed, if bark is removed, अगर मैं बार्क को रिमूव कर देता हूं तो क्या होगा, क्या होगा बताइए? फूड ट्रांसपोर्ट, फूड ट्रांसपोर्ट क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब। तो फूड ट्रांसपोर्ट जो है वो डिस्टर्ब्ड हो जाता है जी प्लांट। वाटर ट्रांसपोर्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्यों? क्योंकि वाटर ट्रांसपोर्ट होता है जाइलम के थ्रू और जाइलम बार्क में आता ही नहीं है। ठीक है, अब कोई कहे कि सर बार्क में जाइलम क्यों नहीं आता, तो वो तो उस साइंटिस्ट से पूछना पड़ेगा जिसने बार्क की डेफिनेशन डिसाइड की थी कि क्यों नहीं आता। लेकिन उसने कहा वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर वाले जो है ना वो सारे जो है मिलके बार्क बना देते हैं। ठीक है, अब हमारी एनसीईआरटी क्या कहती है, बार्क के बारे में कुछ ज्यादा नहीं है, लेकिन एनसीईआरटी क्या कहती है, at early season, early seasons, कि जब सीजन शुरुआत होती है ना, शुरुआत, तो अर्ली सीजन जब होगा, शुरुआत होगी जब सीजन्स की, तो बार्क कैसी होती है, तो बार्क होती है बेटा उसमें सॉफ्ट बार्क। कैसी मिलेगी, सॉफ्ट बार्क होती है। यानी जब शुरुआत होती है ना सीजन की तो बार्क है ना वो सॉफ्ट होती है थोड़ी सी, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं होती है। लेकिन जब, जब सीजन लेट हो जाता है, यानी एट लेट सीजन, सीजन के एंड की अगर बात करें अपन तो फिर क्या होगा, बार्क जो होगी वो कैसी हो जाएगी, तो ये हो जाएगी यहां पर हार्ड बार्क, ठीक है। और भी होते हैं, जैसे आपके बहुत सारी बुक्स में आप पढ़ते हो तो आपको रिंग बार्क मिलती है, स्केली बार्क मिलती है, है ना, अलग अलग प्लांट्स के अकॉर्डिंग होती है, किसी में रिंग बार्क होती है, किसी में स्केली बार्क होती है। जैसे अमरूद होता है, देखा हो आपने, नीम होता है, तो अमरूद में, नीम में, इनमें देखा होगा आपने कि बार्क जो होती है वो छोटे छोटे टुकड़ों में होती है, देखा है, खेजड़ी जो होती है, प्रोसिपिस जिसको कहते हैं, तो इनमें सभी में, गवावा में, नीम में, खेजड़ी में बार्क छोटे छोटे टुकड़ों में होती है, देखा हो तो आपने, वो होती है स्केली बार्क, छोटे छोटे टुकड़ों में जो होती है। और कई प्लांट जो होते हैं उनमें बार्क बिल्कुल स्मूथ होती है पूरे प्लांट पे, उसको कहते हैं रिंग बार्क, है ना। तो अलग अलग टाइप की बार्क्स होती हैं, लेकिन हमारे सिलेबस में नहीं है तो पढ़ने का मतलब नहीं है। एनसीईआरटी में इतना ही दिया है कि बार्क नॉन टेक्निकल टर्म है, जिसका मतलब होता है कि वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर के जितने भी टिश्यू हैं उनको सबको कंबाइंड फॉर्म में हम कहते हैं बार्क, जिसमें फ्लोएम आता है और पेरिडर्म आता है। अगर मैं बार्क को हटाऊंगा तो ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड जो है वो डिस्टर्ब होगा। अगले सीजन में होता है सॉफ्ट और लेट सीजन में हो जाता है हार्ड। ये बार्क की कहानी है, इतना सा ही आपको याद रखना है, बहुत ज्यादा कोई पीएचडी करने की इसमें जरूरत है नहीं आपको कि आप पढ़ने लग जाओ कि हाँ स्केली बार्क है तो छोटे छोटे टुकड़ों में क्यों बनी, किस प्लांट में बनी, नहीं, है ना। रिंग बार्क है तो कौन से प्लांट में बनी, क्यों बनी, उसमें पेरिडर्म कैसे बना, वो पूरी कहानी है। टाइम वेस्ट करने का है वो एक तरीके से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि एनसीईआरटी में उसमें कहीं पर भी जिक्र नहीं किया हुआ उसका। तो ये आपके बार्क की कहानी हुई बेटा पूरी समाप्त। बार्क जब कंप्लीट हो जाता है इसके बाद, इसके बाद आता है अपना इस चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक, सबसे लास्ट एंड वाला टॉपिक जो है वो आता है secondary growth and dicot root. अब ये देखो, जैसा हमने स्टेम में पढ़ा था ना, हमने कहा था डाइकोट जो होता है उसके स्टेम में भी secondary growth होती है और रूट में भी होती है, लेकिन स्टेम के जो secondary growth स्टेम में होती है ना वो थोड़ी डिटेल में है, रूट में ज्यादा नहीं है। रूट में दो ही कंडीशन होती है जो आपको ध्यान रखनी है बस। ये दो कंडीशन आपने ध्यान रख ली, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा, वहीं खत्म है, इसके बाद में नहीं पूछेगा आपसे क्या। तो पहले तो मैं आपको dicot root की जनरल स्ट्रक्चर बता देता हूं जी, क्या होती है जनरल स्ट्रक्चर इसकी। तो जनरल स्ट्रक्चर की अगर हम बात करनी चाहें तो आपको बताएं ये क्या होगा, रूट में सबसे बाहर एपिडर्मिस, ठीक है। अब कोई कहे सर इसमें आपने रूट हेयर नहीं बनाए, तो भाई साहब मेरे को रूट हेयर दिखाना या इंपॉर्टेंस नहीं था, वाटर एब्जॉर्प्शन नहीं करवाना, मुझे secondary growth बतानी है, इसलिए नहीं बनाया मैंने, ठीक। दूसरा ये वाला पोर्शन जो है इसको क्या बोलेंगे हम, इसको बोल देंगे कोर्टेक्स, ठीक है सर, ये कोर्टेक्स हो गया। फिर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इसका एंडोडर्मिस, रूट का ये एंडोडर्मिस है। एंडोडर्मिस के बाद में ये येलो कलर है वो, वो हो जाएगा बच्चों पेरिसाइकिल। ध्यान रखना ये येलो कलर में क्या है, इसका पेरिसाइकिल हो जाएगा, ये पेरिसाइकिल है, ठीक। और पेरिसाइकिल के अंदर देखोगे तो आपको यहां पर नजर आएगा क्या, तो रूट है तो इसमें जाइलम फ्लोएम का अरेंजमेंट देखिए। डाइकोट की रूट याद आया, डाइकोट की रूट होती है उसमें डाइआर्च या टेट्रार्च, या तो चार जाइलम चार फ्लोएम ये मिलेंगे, और या फिर दो जाइलम दो फ्लोएम मिलेंगे। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर हम कह रहे हैं देखो ये तो है जाइलम, ये है फ्लोएम, ध्यान से देखना, ये जाइलम ये फ्लोएम, ये जाइलम ये फ्लोएम, ये जाइलम ये फ्लोएम। तो टेट्रार्च कंडीशन बना दी मैंने यहां पर, टेट्रार्च है। अब बेटा ये जो टेट्रार्च कंडीशन मैंने बनाई है तो इसमें जो ये पिंक कलर दिख रहा है ना आपको, ये क्या होगा, ये इसका पिथ है। और आपको पता होगा कि ये जो पिंक कलर वाला पोर्शन है ये पूरा का पूरा क्या होता है, पेरेन्काइमा होता है कि नहीं होता, बोलो। हाँ सर, तो ये पिंक कलर वाला पोर्शन है ये हो जाएगा यहां पर पेरेन्काइमा। क्या हो जाएगा, पेरेन्काइमा। और पेरेन्काइमा को क्या कहता हूं मैं, primary permanent, primary permanent tissue कहा जाता है। बोलिए जी, ये बात क्लियर हुई क्या? पेरेन्काइमा है कहां, ये पिंक कलर वाला पूरा का पूरा पिंक कलर जो है ये पेरेन्काइमा है। और इस पिंक कलर वाला पेरेन्काइमा जो है ये क्या है, प्राइमरी परमानेंट टिश्यू है। अब secondary growth अभी तक हुई नहीं है इसमें, अभी तक secondary growth नहीं हुई है, secondary growth अब चालू होने वाली है। अब secondary growth चालू होगी तो आपको पता है सबसे पहले तो डिवीजन करना पड़ेगा। अब इसमें डिवीजन करने वाला कोई मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है क्या, देखो एक बार रूट के अंदर नहीं। स्टेम में तो हुआ करता था, जाइलम फ्लोएम के बीच में सैंडविच बना हुआ था वहां पर, तो याद आया आपको, जाइलम और फ्लोएम के बीच में इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम हुआ करता था स्टेम में तो, लेकिन यहां तो नहीं है भाई साहब, यहां तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है ही नहीं, तो secondary growth करें कैसे, बहुत बड़ा क्वेश्चन आ गया। तो अब रूट ने डिसाइड किया कि भाई साहब चाहे संसाधनों की कितनी भी कमी हो, चाहे हमारे पास फैसिलिटी की कितनी भी कमी हो, लेकिन हम स्टेम से कम नहीं रहने वाले। ये चीज आपको बहुत कुछ सिखाएगी कि जीवन में संसाधनों की कमी होने से कभी अपने लक्ष्य से विचलित नहीं हुआ करते। जब भी संसाधनों की कमी आए उसको अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट मानिए कि भगवान ने मेरे को इसलिए बनाया कि भगवान को यह पता था कि ये संसाधनों की कमी होगी तो भी यार ये आगे बढ़ेगा। तो ये देखो यहां पर कि इसमें क्या हुआ, इसके पास मेरिस्टेमेटिक टिश्यू नहीं है, लेकिन रूट ने डिसाइड कर लिया तो कर लिया, भाई ने एक बार बोल दिया तो बोल दिया क्या कि secondary growth तो होनी है। तो अब रूट कैसे करेगी secondary growth, तो रूट ने क्या आइडिया लगाया, देखो रूट क्या करती है कि यार ये पिंक कलर वाला पूरा का पूरा पेरेन्काइमा है, तो अपन इतने पेरेन्काइमा का क्या करेंगे भाई, बहुत सारा पेरेन्काइमा है, इसमें से थोड़ा सा पेरेन्काइमा क्या करते हैं अपन, बदल देते हैं। तो थोड़ा सा पेरेन्काइमा बदलेगा तो प्राइमरी परमानेंट टिश्यू बदलेगा। जब प्राइमरी परमानेंट टिश्यू बदलेगा तो प्रोसेस हो जाएगी डी डिफरेंशिएशन, और डी डिफरेंशिएशन होगा तो क्या बनेगा? सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बन जाएगा। सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बन गया, लेकिन क्या पूरा का पूरा सेकेंडरी मेरिस्टेम बना क्या? ना ना ना, पूरा का पूरा सेकेंडरी मेरिस्टेम नहीं बना, सिर्फ और सिर्फ फ्लोएम के नीचे वाला। फिर कह रहा हूं सिर्फ और सिर्फ कौन सा? फ्लोएम के नीचे वाला, पूरा का पूरा सेकेंडरी मेरिस्टेम नहीं बदला। बात समझ में आई कि नहीं आई बोलो? पिंक कलर वाला वापस बोल रहा हूं, पिंक कलर वाला क्या है? पेरेन्काइमा है, ठीक। और पेरेन्काइमा प्राइमरी परमानेंट टिश्यू होता है, उसमें से थोड़ा सा डी डिफरेंशिएट कर दिया तो सेकेंडरी मेरिस्टेम। लेकिन क्या पूरा का पूरा सेकेंडरी मेरिस्टेम बदल गया पिंक वाला? ना, सिर्फ फ्लोएम के नीचे वाला, है ना। तो सेकेंडरी मेरिस्टेम कहां है? बिलो फ्लोएम। ये लीजिए, फ्लोएम के नीचे वाला जो है ना वो बदला है। तो भाई साहब यहां पर क्या होगा, देखो ये जाइलम, ये फ्लोएम, ये जाइलम, ये फ्लोएम, ये जाइलम, ये फ्लोएम, ये जाइलम, ये फ्लोएम, है ना। और फ्लोएम के नीचे नीचे से बदला है, नीचे नीचे से बदला है, तो चलो बदलते हैं, क्या दिक्कत है। फ्लोएम के नीचे नीचे से ये लीजिए, ये हरा रंग, ये हरा रंग, ये लीजिए, फ्लोएम के नीचे नीचे से क्या बन गया? हरे रंग का। ये हरा रंग किसमें बदल गया? ये बदल गया सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू में। तो लेबल कर दो इसको, ये लीजिए, ये सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बन गया। फ्लोएम के नीचे नीचे तो बन चुका है, लेकिन अभी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त। अभी कैम्बियम रिंग बनी क्या पूरी? ना यार, पूरी तो रिंग बनी नहीं। तो अब क्या करेगा? अब ये पेरिसाइकिल से पूछेगा। पेरिसाइकिल कहां? ये वाली पेरिसाइकिल, ये पेरिसाइकिल है ना। तो अब क्या कहेगा? अब पेरिसाइकिल है और यहां पर पेरिसाइकिल किसकी बनी होती है? ये भी पेरेन्काइमा की बनी होती है। बहुत बहुत बधाई हो। तो अब, अब प्लांट रूट किसकी तरफ देख रहा है? पेरिसाइकिल की तरफ देख रहा है। यार पेरिसाइकिल भी तो पेरेन्काइमा ही है। हाँ, पेरेंस, यहां पर पेरिसाइकिल भी पेरेन्काइमा। पेरेन्काइमा मतलब वही सेम कहानी, क्या? प्राइमरी permanent tissue. तो रूट क्या सोचेगी यार प्राइमरी परमानेंट है ना, थोड़ा सा बदल लेते हैं, क्या फर्क पड़ रहा है, बदल दो। तो थोड़ा सा इसने क्या किया, इसको डी डिफ्रेंशिएट कर दिया। क्या पूरे को करेंगे? नहीं, थोड़े से को करेंगे। और जब इसको डी डिफ्रेंशिएट करेंगे तो किसमें बदल जाएगा? सेकेंडरी मेरिस्टेम में। याद कीजिए, याद कीजिए, रूट की स्ट्रक्चर जब पढ़ाई थी तब भी कहा था मैंने, रूट की स्ट्रक्चर में भी कहा था पेरिसाइकिल secondary growth में हेल्प करती है। और पेरिसाइकिल जब पढ़ाई थी तब भी कहा था कि डाइकोट की रूट में पेरिसाइकिल secondary growth में हेल्प करेगी। देखो कर रही है, पेरिसाइकिल secondary growth में हेल्प करेगी, सेकेंडरी मेरिस्टेम बदल दिया। लेकिन क्या पूरी की पूरी पेरिसाइकिल? क्या ना ना ना, पूरी नहीं, थोड़ा सा पोर्शन, और थोड़ा सा कौन सा? जाइलम के बाहर वाला, सिर्फ जाइलम के बाहर। तो सेकेंडरी मेरिस्टेम कहां बना? आउटर साइड ऑफ जाइलम, यानी जाइलम के तो बाहर की तरफ और फ्लोएम के नीचे की तरफ। ये ध्यान रखना है जी बेटा जी, रसगुल्लो, ये ध्यान रखना है, कभी चाशनी कम हो जाए, ध्यान रखना ये फ्लोएम के नीचे और जाइलम के ऊपर की तरफ, ठीक है। क्यों? क्योंकि वैसे ध्यान रखो, जाइलम पानी को लेके कहां जाता है? नीचे से ऊपर जा रहा है, इसलिए जाइलम के ऊपर की तरफ। फ्लोएम फूड को लेके कहां आएगा? फ्लोएम फूड को लेके आता है नीचे, इसलिए नीचे की तरफ, ठीक है। तो यहां पर क्या होने वाला है, यहां देखिए, xylem phloem, xylem phloem, xylem, ये फ्लोएम, फिर जाइलम, फिर फ्लोएम, यही है। अब इसमें से आपने क्या कहा, इसमें से आपने कहा कि भाई जो फ्लोएम है, इस फ्लोएम के तो नीचे की तरफ तो पहले से ही था हमारे पास, ये लो, फ्लोएम के नीचे तो पहले से ही बना हुआ था ना, ये लीजिए। और अब हमने क्या कर लिया, जाइलम के बाहर की तरफ। तो जाइलम के बाहर की तरफ मतलब देखो ये हो जाएगा, यहां जाइलम के बाहर की तरफ मतलब ये हो जाएगा, यहां जाइलम के बाहर की तरफ मतलब ये हो गया, और यहां जाइलम के बाहर की तरफ मतलब ये हो गया। ये लीजिए, तो जाइलम के तो बाहर की तरफ, फ्लोएम के अंदर की तरफ, और ये जैसे ही मेरिस्टेमेटिक टिश्यू यहां बना तो इन दोनों से मिलके क्या बन गई ये। अब बोलो कैम्बियम रिंग बनी या नहीं बनी, बोलिए फटाफट। कैम्बियम रिंग बन गई ना बेटा, हाँ या ना? तो ये कैम्बियम रिंग बन गई है, लेकिन ये कैम्बियम रिंग कैसी है? वेवी। वेवी मतलब एक वेव की जैसी है कि नहीं है, तरंग के जैसी है कि नहीं है। तो डाइकोट का जो स्टेम हुआ करता था उसमें भी कैम्बियम रिंग बनी थी, लेकिन वो बिल्कुल सर्कुलर थी, और रूट में जो बनी है वो वेव्स लाइक बनी है, वेव्स लाइक, ऋतिक रोशन वाली, समझ गए? तो ये यहां पर वेव्स लाइक कैम्बियम रिंग बन गई। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इस कैम्बियम रिंग का ओरिजिन क्या होगा? कैम्बियम रिंग का ओरिजिन क्या है? तो यहां पर लिखूंगा मैं कंप्लीटली, Completely secondary origin. Sir ये क्या है, मतलब नहीं समझ में आया। अरे पूरी की पूरी कैम्बियम रिंग सेकेंडरी मेरिस्टेम की बनी है कि नहीं बनी ये बताओ। पूरी की पूरी कैम्बियम रिंग सेकेंडरी मेरिस्टेम की बनी, कैसे? ये फ्लोएम के जो नीचे है वो भी सेकेंडरी मेरिस्टेम है, डी डिफरेंशिएशन से बना है। जाइलम के बाहर है वो भी सेकेंडरी मेरिस्टेम ही है, वो भी सेकेंडरी मेरिस्टेम है। तो पूरी की पूरी कैम्बियम रिंग सेकेंडरी मेरिस्टेम की बनी है, लेकिन स्टेम में कैम्बियम रिंग कैसी थी याद करवा देता हूं आपको, रिवाइज करवा दूं। देखो देखो देखो, स्टेम में कैम्बियम रिंग बनी है ये वाली, जिसमें से थोड़ा सा पोर्शन इंट्रा का होता है, थोड़ा पोर्शन इंटर का होता है। इंट्रा वाला होता है प्राइमरी, इंटर वाला होता है सेकेंडरी। इसीलिए स्टेम में जो कैम्बियम रिंग बनती है वो प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों ओरिजिन वाली होती है। लेकिन रूट में, रूट में जो कैम्बियम रिंग बनेगी वो कैसी बनेगी? कंप्लीटली सेकेंडरी बनेगी। अब इसके आगे क्या होगा? इसके आगे की कहानी पूरी सेम है। कैसे? इसके आगे फिर कोर कैम्बियम की एक्टिविटी होंगी, है ना, जाइलम बनता रहेगा, फ्लोएम बनता रहेगा, वो पूरी कहानी है। तो इससे आगे अपने को नहीं पढ़ना, इतना ही पढ़ना होता है। इससे आगे की पूरी की पूरी कहानी जो है वो स्टेम के जैसे, जो स्टेम में पढ़ा था ना, सेकेंडरी फ्लोएम सेकेंडरी जाइलम बन जाता है, फिर कोर कैम्बियम बन जाता है, बाहर की एपिडर्मिस टूट जाएगी। जब एपिडर्मिस टूटेगी तो प्रोटेक्शन कम हो जाएगा, तो फिर क्या करेंगे, कोर्टेक्स वाले पोर्शन को हम किस में बदल देंगे, कोर कैम्बियम में बदल देंगे, इस टाइप से। तो वो यहां पर बनता रहता है। तो ये आपके इसमें एक जो इंपॉर्टेंट जो चीज थी रूट की वो यहां पर कंप्लीट हुई। यहां तक एक बार देख लीजिए, फिर आगे बात करें। हाँ, इसमें एक अलग से बस लिख सकते हो आप, लिखना चाहो तो एक पॉइंट क्या कि in dicot root, in dicot root cork cambium, in dicot root cork cambium जो होगा इसमें पेरिसाइकिल भी इन्वॉल्व होता है। कॉर्क कैम्बियम एक्टिविटी जो है इसमें पेरिसाइकिल भी इन्वॉल्व होता है, बस ये ध्यान रख लेना। वहां पर क्या होता है, पेरिसाइकिल इन्वॉल्व। स्टेम में क्या था, कोर्टेक्स, यहां पर कौन हो जाएगा, पेरिसाइकिल इन्वॉल्व होता है। एक चीज तो ये ध्यान रखनी है आपको। और दूसरी चीज क्या ध्यान रखने वाली बेटा, तो दूसरी चीज जो है इसमें ध्यान रखने वाली वो है कॉर्क कैम्बियम जो होता है ना, इसको एक्स्ट्रा स्टेलियर कहते हैं। Cork cambium meristem, cork cambium meristem जो है इसको क्या कहता हूं, इसको मैं कहता हूं एक्स्ट्रा स्टेलियर मेरिस्टेम। क्यों भाई? क्योंकि ये स्टेलियर सिस्टम के बाहर होता है। आप एक चीज ध्यान से समझना इसको, जितने भी कैम्बियम टिश्यू है ना, इंट्राफेसिकुलर है, इंटरफेसिकुलर है, है ना, जितने भी आप कैम्बियम टिश्यू पढ़ोगे वो सबके सब स्टेलियर सिस्टम के अंदर, एंडोडर्मिस पेरिसाइकिल के अंदर ही पढ़ोगे। लेकिन कोर्क कैम्बियम पेरिसाइकिल के बाहर बनता है, कोर्टेक्स के पास, तो स्टेलियर सिस्टम से बाहर बनता है, इसीलिए उसको क्या कहते हैं, एक्स्ट्रा स्टेलियर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहा जाता है। और इसी के साथ आपके ये एनाटॉमी का पूरा चैप्टर जो है वो हुआ बच्चों समाप्त। तो आई होप कि आप लोगों ने इस चैप्टर को एंजॉय किया होगा, आई होप कि आप लोगों को ये चैप्टर अच्छा लगा होगा, अच्छे से आपने समझा होगा, कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हुए होंगे, बहुत सारी चीजें आपने नई भी सीखी होंगी, और चीजें अगर नहीं सीखी है, कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हुए तो उसका इंपैक्ट आपके रिजल्ट में भी दिखना चाहिए। अब तो जिस दिन एनाटॉमी का रिजल्ट होगा उस दिन अच्छे से रिवाइज करके पेपर को फोड़ के आएंगे, ये अपना यहां पर एम होना चाहिए कि कोई क्वेश्चन गलत नहीं हो। तो आई होप कि आप सब लोग अच्छे से समझ गए एनाटॉमी को, और ज्यादा कुछ है नहीं एनाटॉमी में, सिर्फ डरावनी चीजें, एक भय जो है ना वो भय बनाया हुआ है शुरुआत का, डायग्राम्स दिखा दिखा के कि ऐसा एनाटॉमी होता है, ऐसा एनाटॉमी होता है, जबकि कुछ है नहीं इसमें एनाटॉमी में ऐसा। बहुत सिंपल चीजें हैं, एक के बाद एक के बाद कड़ियां जुड़ती जाती है, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं वो काम आते रहते हैं, और कुछ नहीं है एनाटॉमी में। तो इसलिए इन चीजों को अच्छे से पढ़ें आप, अच्छे से रिवाइज करें। और मैं जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि एनाटॉमी का सीधा सा रूल है, पहले आप अपने आप को पहले अच्छे से प्रिपेयर करो, पढ़ो अच्छे से, एक बार दो बार तीन बार अच्छे से वीडियो देखो, एक बार दो बार तीन बार जितने में समझ में आता है, और उसके बाद में बिना देखे डायग्राम को एक बार खुद आप बनाने की कोशिश करें, और उसके बाद में आप एनसीईआरटी पे जाएं तो आपको चीजें समझ में आएगी एनसीईआरटी क्या कहना चाहती है। तो इन सब चीजों के साथ बच्चों आप लोगों से मैं लेता हूं अलविदा। मिलेंगे हम एक नए चैप्टर के साथ नेक्स्ट क्लास में, जो होगा प्लांट किंगडम। तो नेक्स्ट चैप्टर हमारा रहेगा प्लांट किंगडम, और क्लासिकल बॉटनी का जो सब्जेक्ट है हमारा वो प्लांट किंगडम लास्ट चैप्टर है, उसके बाद में हम प्लांट फिजियोलॉजी पे आ जाएंगे, जो बहुत इजी है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है वो तो, है ना। तो प्लांट किंगडम नेक्स्ट क्लास में चालू करेंगे, स्टार्ट होगा। तो तब तक के लिए आप सब लोग इसको अच्छे से पढ़ें, हंसो, मुस्कुराते रहो और जीवन में हमेशा आगे बढ़ते रहो। जय हिंद, जय भारत।